Rahman Ka Beta, विष्णु प्रभाकर। क्रोध और वेदना के कारण उसकी वाणी में गहरी तलखी आ गई थी और वो बात बात में चिनचिना उठता था। यदि उस समय गोपी न आ जाता तो संभव था कि वो किसी बच्चे को पीट कर अपने दिल का गुबार निकाल लेता। गोपी ने आकर दूर से ही पुकारा, साहब, सलाम, भाई रहमान, कहो, क्या बना रहे हो? रहमान के मस्तिष्क का पारा सहसा कई डिग्री नीचे आ गया। यद्यपि क्रोध की मात्रा अभी भी काफ़ी थी। बोला, आओ गोपी काका, साहब सलाम। बड़े तेज हो, क्या बात है? गोपी बैठ गया। रहमान ने उसके सामने बीड़ी निकालकर रखी और फिर सुलगा कर बोला, क्या बात होगी काका, आजकल के छोकरों का दिमाग बिगड़ गया है, जाने कैसी हवा चल पड़ी है माँ बाप को तो कुछ समझते ही नहीं। गोपी ने बीड़ी का लंबा कश खींचा और मुस्कुराकर कहा, रहमान, बात सदा ही ऐसी ही रही है, मुझे तो अपनी याद है, बाबा सिर पटक कर रह गए, मगर मैंने चटशाला में जाकर हाजिरी नहीं दी। आज बुढ़ापे में वो दिन याद आते हैं, सोचता हूँ दो अक्षर पेट में पड़ जाते तो। बीच में बात काटकर रहमान ने तेज़ी से कहा तो काका नशा चढ़ जाता, अक्षरों में नाच से ज़्यादा नशा होवे है, ये दो अक्षर का नशा ही तो है जो सलीम को उड़ाए लिए जावे है, कहवे है कि इस बस्ती में मेरा जी ना लगे, सब गंदे रहते हैं, बात करने की तमीज नहीं, चोरी से नहीं चूके। गोपी चौंक कर बोला, सलीम ने कहा ऐसे? जी हाँ, सलीम ने कहा ऐसे, और कहा कि हम इंसान नहीं हैं, हैवान हैं। फिर हम जैसे नाली में कीड़े बिलबिलाए हैं ना, उसी तरह की हमारी ज़िंदगी है। कहते कहते रहमान की आँखें चढ़ गईं, बदन कांपने लगा। हुक्के को, जिसे उसने अभी तक छुआ नहीं था, इतनी ज़ोर से पैर से सरकाया कि चिलम नीचे गिर पड़ी और आग बिखरकर चारों ओर फैल गई। तेज़ी से पुकारा, करीमन, अरे ओ हरामजादी करीमन, कहाँ मर गई जाकर? ले जाए इस हुक्के को, साला आज हमें गुंडा कहवे है। गोपी ने रहमान की तेज़ी देखकर कहा, उसका बाप स्कूल में चपरासी था ना? जी हाँ, वही असल तो खराब करे है, पढ़ा नहीं था तो क्या, हर वक्त पढ़े लिखे के बीच रहवे था, मगर साले ने किया क्या, भरी जवानी में पैर फैलाकर मर गया, बीवी को भी कहीं का नहीं छोड़ा, न जाने किसके पड़ती, वो तो उसकी माँ ने मेरे आगे धरना दे दिया, वो दिन और आज का दिन सिर पर रखा है, कह दे कोई सलीम रहमान की औलाद नहीं है, पर वो आगे जैसे रहमान की आँख में कहीं से आकर कुणक पड़ गई, ज़ोर ज़ोर से मलने लगा। उसी क्षण शून्य में ताकते ताकते गोपी ने कहा, सलीम की माँ बड़ी नेक दिल औरत है। रहमान एकदम बोला, काका फरिश्ता है फरिश्ता, ऐसी नेक दिल औरत कहाँ देखने को मिले है आजकल, क्या मजाल जो कभी पहले शौहर का नाम लिया हो, ऐसी जी जान से खिदमत करे है कि बस सिर ही नहीं उठता। और काका उसी का नतीजा है, तुमसे कुछ छुपा है, कभी इधर उधर देखा है मुझे?
गोपी ने तत्परता से कहा, कभी नहीं रहमान, मुंह देखे कि नहीं, ईमान की बात है, पांच पंचों में कहने को तैयार हूं। और रही चोरी की बात, किसी के घर डाका मारने कौन जावे है? यूं खेत में से घास पात तो तुम लाओ ही हो काका। गोपी बोला, हाँ लाऊ हूं, इसमें लुकाओ की क्या बात है, और लावे क्यों ना, हम क्या इतने से भी गए? बाबू लोग रोज जेब भर कर घर लौटे हैं। सच कहूं रहमान, तनख्वाह बांटते वक्त अंगूठा पहले लगवा लेवे हैं और पैसों के वक्त किसी गरीब को ऐसी दुत्कार देवे हैं कि बेचारा मुंह ताकता रह जावे है। इस सत्यानाशी राज में अंधेर कम नहीं है, पर बेमाता ने हमारी सरकार की किस्मत में न जाने क्या लिख दिया है। दिन रात चौगुनी तरक्की होवे है, गांधी बाबा की भी कुछ पेश नहीं आवे। रहमान ने सारी बातें बिना सुने उसी तेजी से कहा, बाबू क्यों? वो जो अफसर होते हैं साहब बहादुर, वो क्या कम है? किसी चीज पर पैसा नहीं डाले हैं। और काका, ये कल का छोकरा सलीम हमें गुंडा बतावे है, गुंडे साले तो वो हैं। सच काका, क्लब में सिवाय बदमाशी के का करे हैं वो? शराब वो पिए, जुआ वो खेलें, और गुंडे हम। और क्या, हमारे साहब के पास आए दिन क्लब का चपरासी आवे है, कभी सौ कभी डेढ़ सौ, सदा हारे ही हैं। पर रहमान, उसकी मेम बड़ी तकदीर की सिकंदर है, जब जावे तब सौ सवा सौ खींच लावे है। मेम साहब, काका तुम क्या जानो, उसकी बात और है। जितने ये साहब बहादुर हैं, और साहब क्यों, बड़े बड़े वकील, बलिस्टर, लाला, सभी सभी आजकल क्लब जावे हैं। मुसलमान को शराब पीना हराम है, पर वहां बैठकर विस्की, जिन, पोरट, सेरी सब चढ़ा जावे हैं। और औरतें तो ऐसी गिर गई हैं कि पराए मर्द की कमर में हाथ डाल करके लिए फिरे हैं उन्हें, और वो हंस हंस कर खिलर खिलर बातें करे हैं। काका, जितनी देर वो वहां रहवे हैं, ये यही कहते हैं, उसकी बीबी खूबसूरत है, इसकी जोरदार है, शर्मा खुशकिस्मत है, रफीक की लौंडिया उसके घर जावे, गुप्ता जी की बीवी उसके पास रहे है। सारा बखत यही घुसर फुसर होती रहे और मौका देख कोई किसी के साथ उड़ चला। उस दिन जीत की खुशी में ड्रामा हुआ था। पुलिस के कप्तान लालाजी बने थे। वो लालाजी लोगों को हंसाते रहे और मेजर साहब उनकी बीवी को लेकर डाक बंगले की सैर करने चले गए। ये हैं बड़े लोगन के चाल चलन। ये हमारे आका, हमारे भाग की लकीर इनकी कलम से खींचे है। गोपी ने फिर जोर से बीड़ी का कश खींचा और गंभीरता से कहा, रहमान, देखने में दरअसल जो जितना बड़ा है असल में वो उतना ही छोटा है, और खोटा भी। हाँ और क्या। और इन्हीं के लिए सलीम हमें बदतमीज, बदसहूर, बेअकल और न जाने का का कहवे है। मैंने भी सोच लिया है, आज उसके फैसला करके रहूंगा। मैंने हमेशा उसे अपना समझा है, नहीं तो। गोपी ने अब अपना डंडा उठा लिया, बोला, रहमान, कुछ भी हो, सलीम तेरा ही लड़का माना जावे है, जवान है, अबे तबे से न बोलना, समझा? आजकल हवा ऐसी चल पड़ी है, और चली कब नहीं थी। फर्क इतना है कि पहले मार खाकर बोलते नहीं थे, अब सीधे जवाब देवे हैं।
रहमान तेज ही था, कहा, मैं उसके जवाबों की परवाह क्यों करूं काका? जावे जहन्नुम में, मेरा लगे क्या है? और काका, मैं उसे मारूंगा क्यों? मेरे क्या हाथ खुले हैं? मैं तो उससे दो बात पूछूंगा, रास्ता इधर या उधर। और काका, मुझे उस साले की जरा भी फिक्र नहीं, फिक्र उसकी मां की है। यूं तो औलाद और क्या कम है, पर जरा यही कुछ सऊरदार था। काका, मैं सोचता था कि पढ़ लिखकर कहीं मुंशी बनेगा, जात बिरादरी में नाम होगा, लेकिन लिखा क्या किसी से मिटा है? गोपी बोला, हाँ रहमान, लिखा तो किसी से नहीं मिटा, अब चाहे तो मालिक भी नहीं मेट सकता, ऐसी गहरी लकीर बेमाता ने खींची है। सो भैया, अपनी इज्जत अपने हाथ, ज्यादा कुछ मत कहियो, पढ़ो लिखों को गैरत जल्दी आ जावे है, समझा? हाँ हाँ समझा काका। और फिर गोपी डंडा उठा, घास की गठरी को कंधे पर डाल साहब सलाम करके चला गया। रहमान कुछ देर वहीं शून्य में बैठा धुंधले होते वातावरण को देखता रहा। मन में उमड़ घुमड़ कर विचार आते, आपस में टकराकर शीघ्रता से निकल जाते। वो झील के गिरते पानी के समान थे, गहरे और तेज, इतने तेज कि उफन कर रह जाते। उनका तात्कालिक मूल्य कुछ भी नहीं था, इसलिए उससे मन की झुंझलाहट और गहरी होती गई। करुणा और विषाद कोई उसे कम नहीं कर सका। आखिर वो उठा और अंदर चला गया। घर में सन्नाटा था, बच्चे अभी तक खेलकर नहीं लौटे थे। उसकी बीवी रोटियां सेक रही थी। सालन की खुशबू उसकी नाक में भर उठी। उसने एक नजर उठाकर अपनी बीवी को देखा। शांत चित्त से वो काम में लगी थी। उसके कानों में लंबे बाले रोटी बढ़ाते समय वेग से हिलते हैं। उसके सिर का गंदा कपड़ा खिसक कर कंधे पर आ पड़ा है। यद्यपि जवानी बीत गई है तो भी चेहरे का भराव अभी हल्का नहीं पड़ा। गोरी न होकर भी वो काली नहीं है। उसकी आंखों में एक अजीब सा नशा है। वही नशा उसे बरबस खूबसूरत बना देता है। जिसकी ओर वो देख लेती है, एक बार तो वो ठिठक कर रह जाता है। रहमान सहसा ठिठका। उन दिनों इन्हीं आंखों ने मुझे बेबस बना दिया था, नहीं तो। सहसा उसे देखकर उसकी बीवी बोल उठी, इतना तेज क्यों हो रहे थे? गैरों के आगे क्या इस तरह घर की बातें कहते हैं? रहमान कुछ तलखी से बोला, गैरों के आगे क्या, पानी अब सर से उतर गया है। कल को जब घर से निकल जावेगा तब क्या दुनिया कानों में रुई ठूंस लेगी या आंखें फोड़ लेंगी? बीवी को दुख पहुंचा। बाप बेटे क्या दुनिया में कभी अलग नहीं होते? कौन कहे कि वो मेरा बेटा है और किसका है? मैं क्या जानूं? जरा देखना मेरी तरफ, मैं भी तो सुनूं। तिनक कर उसने कहा, क्या सुनेगी? मेरा होता तो क्या इस तरह कहता? जबान न खींच लेता साले की। देखूंगी किस किस की जबान खींचोगे, अभी तक तो एक भी बात नहीं सराहता। बच्चे और जानवर बराबर होते हैं, नहीं होवें पर पूत के पांव पालने में नजर आ जावे हैं। और फिर वो कौन सा जवान है, अल्हड़ उम्र है, एक बात मुंह से निकल गई तो सर पर उठा लिया। तुम्हारा नहीं तभी तो, अपना होता तो क्या इस तरह ढोल पीटते? अपनों के हजार ऐब नजर नहीं आवे हैं, दूसरों का एक जरी का पहाड़ बना दिया जावे है।
रहमान कुछ भी हो, पर इतना मूर्ख नहीं था। उसने समझ लिया कि उसने बीवी के दिल को दुखाया है, पर वो क्या करे? सलीम से उसे क्या कम मोहब्बत है? पेट काट कर उसे रहमान ने ही तो स्कूल भेजा है। उसके लिए अब भी कभी बड़े बाबू, कभी डिप्टी तो कभी बड़े साहब के आगे गिड़गिड़ाता है। इतनी गहरी मोहब्बत है, तभी तो इतना दुख है। कोई गैर होता तो तभी उसके चारों बच्चे बाहर से शोर मचाते हुए आ पहुँचे। वो धूल मिट्टी से लिथड़े पड़े थे, परंतु गंदे और अर्धनग्न होकर के भी प्रसन्न थे। सबसे बड़ी लड़की लगभग बारह वर्ष की थी। आते ही खुशी खुशी बोली, अम्मी, आज हम भैया की जगह गए थे। रहमान को कुछ अचरज हुआ, पर वो जला भुना बैठा था, कड़क कर बोला, कहाँ गई थी चुड़ैल? लड़की सहम गई, घबराकर बोली, भैया की जगह। कौन सी जगह? जहाँ भैया जाते हैं, दूर। छोटा लड़का जो दस बरस का था, अब एकदम बोला, अब्बा वहाँ बहुत सारे आदमी थे। तीसरा भी आठ बरस का था। आगे बढ़ाया और बोला, वहाँ लेक्चर हुए थे? रहमान अचकचाया, लेक्चर? लड़की ने कहा, हाँ अब्बा, लेक्चर हुए थे, भैया भी बोले थे, लड़कों ने, लोगों ने बड़ी तालियाँ पीटी। अम्मा का मुँह सहसा खिल उठा। गर्व से एक बार उसने रहमान को देखा और फिर बोली अच्छा क्या कहा उसने? लड़की जो मुरझा चली थी, अब दुगने उत्साह से कहने लगी, अम्मी, भैया ने बहुत सी बातें कही थी। हम गंदे रहते हैं, हम अनपढ़ हैं, हम चोरी करते हैं, हमें बोलना नहीं आता, हमें खाने को नहीं मिलता। रहमान चिहुक कर बोला, देखा तुमने? बीवी ने तिनक कर कहा हाँ हाँ ठीक है, सुनो तो। हाँ और क्या कहा लाली? लड़का बोला, मैं बताऊँ अम्मी, भैया ने कहा था इसमें हमारा कसूर है। हाँ लड़की बोली, उन्होंने कहा था कि बड़े लोग हमें जानबूझकर नीचे गिराते जावे हैं और हम बोले ही नहीं। और फिर अब्बा की तरफ़ मुड़कर बोली, क्यों अब्बा, वो लोग कौन हैं? अब्बा तो बुत बने बैठे थे, क्या कहते? लड़का कहने लगा, अब्बा और जो उनमें बड़े आदमी थे, सबने यही कहा, हम भी आदमी हैं, हम भी जिएँगे, पर अब हम जाग गए हैं। अम्मी ने एक लंबी सांस खींची, चेहरा प्रकाश से भर उठा। सुनते हो सलीम की बातें? रहमान अब भी नहीं बोला। लड़की बोली, और अम्मी, भैया ने मुझसे कहा था कि अब मैं घर नहीं आऊँगा। नहीं आएगा? हाँ अम्मी। रहमान की निद्रा टूटी। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हम गंदे। नहीं अब्बा। लड़की आप ही आप कुछ गंभीरता से बोली, भैया ने मुझसे कहा था कि अब मैं इस घर में नहीं रहूँगा, नया घर लूँगा, बहुत साफ़। अब्बा से कह दीजो कि वहाँ रहने से गड़बड़ हो सकती है, हम लोगों के पीछे पुलिस लगी रहती है, वहाँ आएगी तो शायद अब्बा की नौकरी छूट जावेगी। लेकिन अब्बा हों तो बोले, उनके तो सिर में भूचाल आ गया है, वो घूम रहा है कि रुकता नहीं।